डियर कैंडिडेट्स, आप सभी का ऑलराउंडर क्लासेस में स्वागत है। मुझे एक मैसेज देना है आप सभी को जो SAS exams new syllabus के लिए एस्पिरेंट्स हैं। एसएस एग्ज़ाम सीएजी जो कंडक्ट करते हैं, डबल ओ एग्ज़ाम्स के रूप में भी जाना जाता है, उसमें जो न्यू सिलेबस बना है उसके three months special classes allrounder classes की तरफ से लाइव क्लास होने जा रहा है। और ये क्लास सिविल अकाउंट्स के लिए सात अक्टूबर से शुरू होने वाला है और सिविल ऑडिट के लिए आठ अक्टूबर से शुरू होने वाला है। तीन महीने का ये क्लास होगा और तीन पीसी इसमें कवर की जाएगी। सिविल अकाउंट्स के लिए पीसी, पीसी 11, पीसी 13 और पीसी 14 होगी। बच्चे ये न्यू सिलेबस की मैं बात कर रहा हूँ, ओल्ड सिलेबस की नहीं है ये बात। न्यू सिलेबस जिसमें पीसी 11, पीसी 13 और पीसी 15 ये तीन कवर किए जाएंगे तीन महीनों में। सो अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 2024 तक ये तीनों पीसी कवर कर लिए जाएंगे। क्लासेस मंडे, वेंसडे और फ्राइडे को होंगी। क्लासेस दो घंटे की होंगी, छः बजे से आठ बजे तक सुबह में, और उसके बाद से वीकली टेस्ट होगा सैटरडे और संडे को। इसी तरह सिविल ऑडिट वालों बच्चों के लिए पीसी 12, पीसी 14 और पीसी 16 होगा। इसका भी सेम मंथ ड्यूरेशन रहेगा। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ये क्लासेस एक एक महीने में लगभग कराए जाएंगे। और इनका जो डेज होगा वो ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे, यानी ट्यूसडे अल्टरनेट क्लास जो होगा वो सिविल ऑडिट के लिए होगा और जो मंडे अल्टरनेट क्लासेस होंगे वो सिविल अकाउंट्स के लिए होंगे। क्लास के बाद आपको रिकॉर्डेड वीडियो भी अवेलेबल कराई जाती है Allrounders ऐप पे और पीडीएफ स्टडी मटेरियल के बेस पे जो इन नए पीसीस के लिए पीडीएफ स्टडी मटेरियल Allrounders ने तैयार किए हैं उसके बेस पे ये क्लास होगी। और उसके बाद से टेस्ट सीरीज भी आपको अवेलेबल होगी। ऑलराउंडर क्लासेस इसके अलावा आपको पता है सीपीडी, इंसेंटिव एग्जाम, आरएई, इस एग्जाम्स के भी रिकॉर्डेड वीडियो आप टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल्स सारे चीज़ अवेलेबल कराते हैं। ऑलराउंडर्स का ब्रोशर्स आप पढ़ सकते हैं जिसमें सारे इंफॉर्मेशंस लिखे गए हैं। ये एक पेड क्लास है और ऑलराउंडर क्लासेस बहुत पहले से बच्चों को तैयारी करा रहा है। एक अच्छा वेल एक्सपीरियंस्ड क्लास है। कई बच्चे इसमें से सक्सेस हुए हैं जो अभी डबल ए बने होंगे, आपके ऑफिसेज में भी अवेलेबल होंगे, तो आप उनसे क्रेडिबिलिटी के बारे में ऑलराउंडर क्लासेस के जान सकते हैं या स्वयं डेमो क्लास भी आप लेके देख सकते हैं कि पीछे के जो क्लास हुई थी वो किस तरह हुई हैं। तो डेमो क्लासेस भी अवेलेबल हैं। डेमो क्लासेस फ्री होती हैं, लेकिन ये क्लास करीब दो घंटे के लिए अवेलेबल होती है। आप उसमें अपना डिसाइड कर सकते हैं कि ऑलराउंडर क्लास आपके लिए यूजफुल है कि नहीं है। उसके बाद से आप फीस देके ऑलराउंडर क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। ये ओल्ड सिलेबस और न्यू सिलेबस में कुछ कंपैरिजन दिया गया है। ये ओल्ड सिलेबस है, हालांकि एग्ज़ाम अभी ओल्ड सिलेबस पर ही होना अभी है। जो शेड्यूल था एग्ज़ाम का वो अभी कुछ डिस्टर्ब हो गया है, जिसके चलते ओल्ड सिलेबस एग्ज़ाम ही पहले कंडक्ट कराएंगे, उसके बाद से न्यू सिलेबस के एग्ज़ाम होंगे। न्यू सिलेबस में ऑलराउंडर क्लासेस ने पहले से ही PC one, two, three, four, one, two, three, four और नाइन ये पीसी कवर कर चुके हैं। ये न्यू पीसी की मैं बात कर रहा हूँ, ये ऑलरेडी कवर हो गया है। अब ये जो पीसी बची हुई है ये पीसी कॉमन थी सभी के लिए, चाहे वो सिविल अकाउंट्स के बच्चे थे या सिविल ऑडिट के बच्चे थे, इन सभी कैंडिडेट्स के लिए ये पीसी कॉमन ही थी। ये ग्रुप वन की पीसी थी और ये ग्रुप टू की पीसी में ये पीसी नाइन जो है वो कॉमन है। बाकी फिर जो सेपरेट पीसीज हैं वो तीन तीन पीसी अलग अलग हैं। सिविल अकाउंट्स के लिए पीसी इलेवन, पीसी थर्टीन और पीसी फिफ्टीन है और सिविल ऑडिट के लिए PC twelve, PC fourteen and PC sixteen है। तो जिन बच्चों को क्लास करने में इंटरेस्ट है वो आप इनरोल कर सकते हैं। ऑलराउंडर का ये नंबर है, यहाँ पे आपको अपना मैसेज देके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, क्लासेस का डेमो देख सकते हैं और फिर जैसा आपको अच्छा लगता है क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, ये स्ट्रिक्ट क्लास होगी, एक शेड्यूल बेस्ड क्लास होगी। तो जिन बच्चों के पास टाइम है, जो रिगरस स्टडी कर सकते हैं, सिर्फ उन्हीं बच्चों को ये क्लास ज्वाइन करना चाहिए। बाकी ये पीसी इलेवन का न्यू सिलेबस ये अवेलेबल है नेट पे, आप लोग देख सकते हो। ये पीसी इलेवन में ये सारी न्यू न्यू चीज़ें इनकारपोरेट की गई हैं। ये पीसी इलेवन का सिलेबस है। इसी तरह पीसी ट्वेल्व जो सिविल ऑडिट के लिए है उसका सिलेबस ये है। और केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन इस बार इन्होंने बोला है कि हम क्वेश्चंस को केस स्टडी बेस्ड पे तैयार करने का पैटर्न चेंज कर सकते हैं। तो उसको ध्यान में रखते हुए ऑलराउंडर क्लासेस ने अपने मटेरियल्स को, अपने वीडियोस को या अपने टेस्ट सीरीज को तैयार किए हैं ताकि बच्चों को ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके और उनका कॉन्फिडेंस डेवलप हो सके कि एग्ज़ाम्स किसी भी तरह का आए, चाहे वो केस स्टडी बेस आए या नॉर्मल एमसीक्यू पैटर्न पर आए, उन सारे एग्ज़ाम्स को वो कंफर्टेबली हैंडल कर सके। इस तरह ध्यान में रखते हुए Allrounders ने अपने सिलेबस को ध्यान में रखते हुए Allrounders ने अपने मैटर्स को उस हिसाब से ही डिज़ाइन किया है और क्लासेस को भी इसी हिसाब से लेसन प्लान बनाए हैं ताकि बच्चों को मैक्सिमम बेनिफिट हो सके और उनका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत डेवलप हो सके। आपके पास फिर से ये स्क्रीन दिखा देता हूँ। ये हमारे क्लासेस के टाइमिंग है। आपको अच्छा लगता है, आपको समझ है कि हमें ये क्लास करना चाहिए तो आप डिसाइड कर सकते हैं बच्चे। और इसके अलावा मैं आपको सजेस्ट करना चाहता हूँ कि self study is the best study. आप सोचे कि ऑलराउंडर क्लासेस मैं ज्वाइन कर लूँगा और मुझे सफलता यूँ ही मिल जाएगी बिना किसी मेहनत के, तो वो ठीक नहीं है। आप ऑलराउंडर क्लासेस में पढ़ के भी यदि मेहनत नहीं करते हैं तो भी रिजल्ट का कोई गारंटी नहीं होती है, और सेल्फ स्टडी करके भी यदि आप चाहें तो आप पास कर सकते हैं। दोनों ही तरह के एग्जाम्पल्स होते हैं। तो आपको Allrounders ये नहीं करना चाहते कि आप Allrounders क्लास ही ज्वाइन करिए, आप कोई भी सेल्फ स्टडी करिए या ऑलराउंडर क्लास का सपोर्ट लेके क्लास को अपने को अपडेट करिए। सभी तरह से आपको इक्विप्ड होना है, तैयार होना है और एग्जाम को फेस करना है। हमारी तरफ से सभी बच्चों को शुभकामनाएं। आप सभी बच्चे पास हो जाएं, सभी बच्चे डबल ए बने और Allrounders आप सभी को पहले से ही एडवांस में बधाइयाँ देते हैं। Thank you बच्चे, ऑल the best.